साथवे चरण में आजमगड में भी चुनाव गोना है और यहां पर लडाई तो आनवान शान की है यहां की दाजनीती बाकी जगों से अलग है यहां की जिनता का अलग अंदाज है सपा के गड़ में शुमार आजमगड जिले में किन सीटो पर टाइट फाइट है कहां आपने सामने के रसुखदार चेहरे हैं देखे आजमगड की लडाई में कहां किस के बीच है काटे का मुकाबला काजीपर और मौउ से सटे इस जिले में सियासत का अलग ही अंदाज रहा है यह आजमगड है जहां कई दिगजों की साख ताव पर लगी है सात्में चरण में जिन नौजिलों में वोटिंग होनी जा रही है उसमें सबसे ज़ादा दस सीचों वाला जिला है आजमगड आजमगड की दो सीचों पर काटे की टकर देखने को मिल रही है आजमगड सदर और फूल पूर पवई फूल पर पवई सीच पर भाजबा और सपा के वीच काटे की टकर है यहां से समाजवादी पार्टी के प्रत्याशी रमा कांत यादव है तो वही दूसरी तरह भारतिय जनता पार्टी के प्रत्याशी राम सूरत राजबा पूल पर पवई सीट पर रमाकांत यादव के आने से मुकाबला कड़ा हो गया क्योंकि 2017 में रमाकांत यादव के बेचे अरुन कुमार यादव भाजुपा की टिकेट पर विधायक बने थे लेकिन इस बार रमाकांत यादव सपा की टिकेट पर नहिदान में सियासी रण के आखरी चरण में अब 7 मार्च को 9 जिलों की 54 विधानसवा सीटों पर वोट डाले जाएंगे इसमें आजमगड की 10 विधानसवा सीटे भी शामिल है समाजवादी पार्टी दावा कर रही है कि पिछली बार 9 सीटे जीती थी लेकिन इस बार 10 की 10 सीटे आजमगड में जीतेंगे तो बीजेपी के अपने दावे हैं बीजेपी कह रही कि इस बार आजमगड में परिवर्तन होगा कम से कम 3 सीटे बीजेपी जीतेगी अब अगर हम बात करें सीटों की तो फुल पूर पवई जहां पर रमाकान के आदा समाज़ादी पार्टी के उमीद्वार है बीजेपी में थे सांसत बने फिर टिकट नहीं मिला नाराज हुए और फिर अगर हम कहें तो समाज़ादी पार्टी में चले गए जहां से आये थे समाज़ादी पार्टी ने उमीद्वार बनाया है और उन्हें टक्कर दे रहे हैं राम सूरत राज़भाण आजमगण में सदर सीट पर जबरदस्त लडाई है क्योंकि सपा के मौझूदा विधाय दुर्गा प्रसाद यादव एक बार फिट से मैदान में तो वहीं भाज़पाने अकलेश मिश्रा को प्रत्याशी बनाया है अगर हम आजमगण सदर की बात करने दुर्गा यादा वाड़ बार से विधायक चुने का है फिर दावा कर रहे हैं कि नवी बार भी चुने जाएंगे लेकिन बीजेपी का दावा है कि सीट पर उनके जो उमिद्वार है अरविन मिशा गुड़ू वो चुनाव जीतेंगे अब सबके अपने दावे हैं सबके अगर हम कहें तो अपने अपने वादे हैं और आजमगण की जनता यह जो है इसको तैğ करना है कि वो साथ मार्च को जब वोट देने जाएगी तो ईवियम में कौन सा बटन दबाएगी और दस मार्च को जब परणाम सामने आएंगे तब दावे और हकीकत क्या है सब को पता चलेगा झालेगा झालेगा